अस्सलाम वालेकुम everyone. Dear students, Pakistan Medical Commission की तरफ से 28 फरवरी को उनके ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट के ऊपर एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर की गई थी कि PMC की तरफ से जो खाली सीटों के ऊपर सरकारी मेडिकल एंड डेंटल colleges की जो merit list है वो यकम मार्च को डिस्प्ले की जाएगी, जबकि private medical and dental colleges की वेकेंट सीट्स के ऊपर merit list 3 मार्च को डिस्प्ले की जाएगी। इसके अलावा साथ ये भी बताया गया कि तमाम स्टूडेंट्स PMC की वेबसाइट को लाजमी चेक करते रहें और जैसे ही merit list डिस्प्ले होती है तो सिलेक्ट होने वाले स्टूडेंट्स को 24 घंटों के अंदर अंदर अपने respective college में रिस्पॉन्ड करना होगा और अपना एडमिशन कंफर्म करना होगा। इसके बाद Pakistan Medical Commission की तरफ से यकम मार्च को तो merit list डिस्प्ले नहीं की गई, लेकिन आज 2 मार्च की सुबह Pakistan Medical Commission के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर public sector medical and dental colleges की वेकेंट सीट्स की merit list डिस्प्ले की जा चुकी है। तो PMC की तरफ से पाकिस्तान के तमाम सरकारी मेडिकल एंड डेंटल colleges में MBBS और BDS की खाली सीटों पर पहली merit list अपलोड की जा चुकी है और merit list के साथ ही कुछ ज़रूरी हिदायत भी दी गई हैं। Pakistan Medical Commission की तरफ से 24 फरवरी से लेकर 27 फरवरी तक ऑनलाइन पोर्टल को एक्टिव किया गया था और उसमें तमाम स्टूडेंट्स बगैर किसी प्रोसेसिंग फ़ी के अप्लाई कर सकते थे। तो ऐसे तमाम स्टूडेंट जिन्होंने PMC के पोर्टल के थ्रू वेकेंट सीट्स पर एडमिशन के लिए अप्लाई किया था तो उनकी एप्लीकेशंस को कंसिडर करने के बाद अब PMC की तरफ से merit list डिस्प्ले की जा चुकी है। तो ऐसे तमाम स्टूडेंट जिनका merit list में नाम आ चुका है तो उन्हें अपने मुतल्लिका college में रिपोर्ट करना होगा और इनके पास 3 दिन का टाइम होगा कि ये अपने documents को सबमिट करें और साथ ही साथ अपने college की फ़ीस भी सबमिट करवा के सीट सिक्योर करें। इसके अलावा colleges की तरफ से एडमिशन के वक्त स्टूडेंट्स के HSSC के मार्क्स यानी FSc प्री मेडिकल और एकेडमिक क्रेडेंशियल्स को वेरीफाई किया जाएगा। इसके अलावा ये भी बहुत ज़रूरी है कि ऐसे तमाम स्टूडेंट जिनका merit list में नाम आ चुका है और वो इस ऑफर को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते, यानी वो एडमिशन सिक्योर नहीं करना चाहते, तो वो 2 मार्च 2022 की शाम 9 बजे तक PMC के दिए गए ईमेल आईडी के ऊपर कॉन्टैक्ट करें। यानी ऐसा बहुत रेयर केस हो सकता है कि किसी स्टूडेंट का पाकिस्तान के सरकारी मेडिकल या डेंटल college में वेकेंट सीट्स पर MBBS या BDS के प्रोग्राम में एडमिशन हुआ हो और वो फिर भी एडमिशन ना लेना चाहे, लेकिन अगर फिर भी ऐसा कोई केस हो तो उसे member.education@pmc.gov.pk पर 2 मार्च की शाम 9 बजे से पहले पहले ईमेल करना होगा। ईमेल में कैंडिडेट को अपना MDCAT का रोल नंबर और declined स्टेटस मेंशन करना होगा। और ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने पब्लिक और प्राइवेट दोनों सेक्टर के मेडिकल एंड डेंटल colleges में एडमिशन के लिए अप्लाई किया था और उनका सरकारी मेडिकल college में नाम आ चुका है और वो सरकारी के बजाय private medical college में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उन्हें लाजमी ईमेल करनी होगी और ऐसे केस में ही उन्हें private medical and dental colleges की मेरिट लिस्टों के लिए कंसिडर किया जाएगा। यानी अगर इसको सिंप्लीफाई किया जाए तो इस वक्त स्टूडेंट्स की तीन तरह की डिफरेंट सिचुएशंस बन रही हैं। सबसे पहली तो ये कि ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने सरकारी मेडिकल एंड डेंटल colleges में एडमिशन के लिए अप्लाई किया था और अब उनका merit list में नाम आ चुका है और वो एडमिशन लेना चाहते हैं, तो वो 24 घंटों के अंदर अंदर अपने मुतालिका college को रिपोर्ट करें, उन्हें अपनी विलिंगनेस शो करें कि उनका merit list में नाम आ चुका है और वो एडमिशन हासिल करना चाहते हैं। ऐसे केस में स्टूडेंट्स के पास तीन दिन का टाइम होगा कि वो फीस सबमिट करवाएं और अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करवाने के बाद अपनी सीट सिक्योर कर लें। दूसरी सिचुएशन ये है कि स्टूडेंट्स ने सरकारी और private medical colleges दोनों में अप्लाई किया था, सरकारी में उनका नाम आ गया है लेकिन वो नहीं लेना चाहते एडमिशन और वो प्राइवेट में जाना चाहते हैं। ऐसे केस में उनको ईमेल करना होगा और ये बताना होगा कि MDCAT का उनका रोल नंबर ये है और वो सरकारी मेडिकल college में एडमिशन नहीं लेना चाहते बल्कि private medical colleges के लिए खुद को कंसिडर करवाना चाहते हैं। और तीसरी सिचुएशन ये बनती है कि एक स्टूडेंट ने सरकारी और प्राइवेट दोनों मेडिकल colleges में एडमिशन के लिए अप्लाई किया था लेकिन उसका सरकारी मेडिकल colleges में नाम नहीं आया है, तो ऐसे स्टूडेंट को अब सिर्फ इंतजार करना होगा। इंशाल्लाह PMC की तरफ से तीन मार्च को private medical and dental colleges की merit list लग जाएगी और उस merit list में जिन स्टूडेंट्स की private medical and dental colleges में सिलेक्शन हुई होगी तो वो अपने मुतालिका college में कॉन्टैक्ट करेंगे और उनके पास भी तीन दिन का टाइम होगा कि वो फ़ी और डॉक्यूमेंट सबमिट करवा कर अपनी सीट सिक्योर कर लें। इसके बाद merit list की बात करें तो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में MBBS की merit list में टोटल 37 स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं और सबसे कम closing merit 87.595% Poonch medical college का रहा है। इसके बाद बलोचिस्तान के सरकारी डेंटल colleges में BDS की merit list कुछ इस तरह से है जिसमें 13 स्टूडेंट्स की सिलेक्शन हुई है, लीस्ट मेरिट 81.119% रहा है और बलोचिस्तान में सिर्फ एक ही डेंटल college है, dental section of Bolan medical college Quetta. इसके बाद बलोचिस्तान के सरकारी मेडिकल colleges में MBBS की merit list की बात करें तो बलोचिस्तान में गवर्नमेंट सेक्टर के जो चार मेडिकल colleges हैं वहाँ चवालीस स्टूडेंट्स की MBBS में सिलेक्शन हुई है। सबसे कम मेरिट 81.452% रहा जो कि मकरान मेडिकल college का है। इसके बाद फेडरल के सरकारी मेडिकल colleges में MBBS की merit list में टोटल 12 स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं। आर्मी मेडिकल college में एक स्टूडेंट का दाखिला हुआ है जिसका मेरिट 92.143% है, जबकि Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan medical and dental college में 90.107% पे मेरिट क्लोज हुआ है। इसके बाद फेडरल के डेंटल colleges की बात करें तो BDS की merit list में तीन स्टूडेंट्स की सिलेक्शन हुई है। Dental section army medical college में मेरिट 89.964% पे और स्कूल ऑफ डेंटिस्ट्री शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का BDS का मेरिट 89.75% पे क्लोज हुआ है। इसके बाद खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी डेंटल colleges में BDS की merit list की बात करें तो यहाँ टोटल 70 स्टूडेंट्स का BDS में दाखिला हुआ है और आखिरी स्टूडेंट जिसकी सिलेक्शन हुई है उसका एग्रीगेट 86.19% है जिसका एडमिशन सैदू डेंटल college में हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी मेडिकल colleges की बात करें तो MBBS की merit list में टोटल 46 स्टूडेंट्स का दाखिला हुआ है और सबसे कम एग्रीगेट 86.655% है जो कि खैबर मेडिकल college का है। इसके बाद पंजाब की बात करें तो यहाँ सरकारी डेंटल colleges में BDS की merit list में टोटल 50 स्टूडेंट्स की सिलेक्शन हुई है और इनमें सबसे कम एग्रीगेट 89.94% है जो कि dental section of Punjab medical college का है। पंजाब के सरकारी मेडिकल colleges में MBBS की merit list में टोटल 92 स्टूडेंट्स की सिलेक्शन हुई है और सबसे कम एग्रीगेट गुजरांवाला मेडिकल college का 90.048% रहा है। और आखिर में सिंध के सरकारी डेंटल colleges की बात करें तो BDS की merit list में टोटल इक्यालीस स्टूडेंट्स की सिलेक्शन हुई है।
सबसे कम aggregate बीबी आसिफा डेंटल college का रहा, जो कि 83.607% है। और सिंध के तमाम सरकारी मेडिकल colleges की बात करें तो यहाँ MBBS की merit list में टोटल 219 स्टूडेंट्स की सिलेक्शन हुई है। सबसे कम एग्रीगेट दो इंटरनेशनल मेडिकल college का है, जो कि 83.952% है। इसके बाद जैसे ही Pakistan Medical Commission की तरफ से प्राइवेट सेक्टर के मेडिकल एंड dental colleges की वेकेंट सीट्स पर merit list अपलोड की जाती है तो उससे मुतल्लिक भी आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। PMC की तरफ से यही बताया गया था कि MBBS और BDS की वेकेंट सीट्स के हवाले से private medical and dental colleges की merit list 3 मार्च को डिस्प्ले होगी। लेकिन जिस तरह सरकारी मेडिकल colleges की merit list डिले हुई है तो चांसेस हैं कि private medical colleges की merit list भी एक आधा दिन डिले हो जाए। लेकिन इस सिलसिले में जो भी कंफर्म अपडेट सामने आती है तो अपकमिंग वीडियोज़ में आपको उसकी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देंगे।